Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों आज मैं बात करने वाली हूँ Lakme 9 to 5 CC versus POND'S BB की। जी हाँ, इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया था, लेकिन वो थी Lakme complexion care cream, but अभी मैंने color transform cream ली है जो कि POND'S BB cream से ऑलमोस्ट जो है सिमिलर रिजल्ट देती है, लेकिन इसमें क्या क्या अंतर है इसको जानने के लिए आज मैं वीडियो बना रही हूँ। तो सबसे पहली चीज तो ये कि Lakme 9 to 5 CC colour transform cream जो है जीरो वन बेज मैंने इसमें मेरा शेड लिया है और थर्टी ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी आती है थ्री नाइन नाइन रुपीज की, लेकिन ये डिस्काउंट पे ढाई सौ रुपए तक मिल जाती है इजीली नायका पर। आप मार्केट से भी ले सकते हैं, लैक्मे आउटलेट से भी ले सकते हैं। S P F thirty P A plus plus है इसके अंदर, इंस्टेंट स्किन स्टाइलिस्ट है और ये व्हाइट कलर के टेक्सचर में होती है। इसमें ब्लैक पार्टिकल होते हैं, स्क्रबिंग पार्टिकल। जब इसको फेस पर मसाज किया जाता है तो ये फाउंडेशन बेस में चेंज हो जाती है, तो मतलब स्किन कलर ले लेती है। तो मैं हाफ फेस पर इसे अप्लाई करूंगी और हाफ पे अप्लाई करूंगी POND'S BB cream को, जो POND's white beauty BB plus cream है, zero one original and instant spot coverage देती है, प्लस नेचुरल ग्लो देती है। और ये सिक्सटी सेवन रुपीज वाला पैक है, इसमें बड़ा पैक भी आता है और I think इसमें तीन साइज आते हैं दोस्तों। तो आ, सबसे पहली बात, लैक्मे color transform CC जो है ये आपके स्किन को इवन करती है, ब्राइट करती है, कंसील करती है, फ्रेश लुक देती है एंड uh, ये मॉइस्चराइज भी करती है और कंसील करने के साथ साथ ये आपको सन प्रोटेक्शन भी देती है। और रही बात POND'S BB की, तो ये S P F thirty P A plus plus के साथ में आती है। इसके अंदर स्किन वाइटनिंग क्रीम है, ये लाइक फेयरनेस क्रीम भी है इसके अंदर और बीबी प्लस क्रीम है, ऐसा इस पर मेंशन है, बट फेयरनेस नहीं, स्किन में ग्लो मैटर करता है। और इसके अंदर जो पॉन्ड्स की gen white cover formula cream है ना, उसका फॉर्मूला है जो कि एवरी डे के लिए परफेक्ट लुक देती है। मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है और नाइन ग्राम इसमें प्रोडक्ट क्वांटिटी आती है एंड इसमें आपको थर्टी ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी मिलती है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो चलिए सबसे पहले आज मैं थोड़ा सा प्रोडक्ट क्वांटिटी जो है नॉर्मल लेने वाली हूँ। मैंने इससे पहले आपको काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट क्वांटिटी लेकर के दिखाई थी। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ Lakme nine to five C C cream, जो कि color transform CC cream है, ओके। और इसको मैं अप्लाई कर रही हूँ, सॉरी इसको मैं अप्लाई कर रही हूँ इधर लेफ्ट साइड में। और ये जो सीसी क्रीम है ये काफ़ी ज़्यादा मतलब बहुत ही बढ़िया तरीके से कवरेज भी दे देती है। आप इससे कवरेज को बिल्ड कर सकते हैं और मुझे ये बेसिकली एवरी डे के लिए बहुत अच्छी लगती है। और क्योंकि POND'S BB cream भी रोज़ाना के लिए काफ़ी अच्छी है तो इसलिए इसका कंपैरिजन बनता है। और उम्मीद करती हूँ अगर आपको लैक्मे नाइन टू फाइव की जो कॉम्प्लेक्शन केयर सीसी क्रीम आती है ना, जो क्लासिक वाली सीसी क्रीम है, आ, मैं आपको दिखाती हूँ अभी उसकी पैकेजिंग भी।
अगर वो आपको नहीं चाहिए तो फिर आप ले सकते हैं, अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आप कलर ट्रांसफॉर्म सीसी के साथ जा सकते हैं, जैसे कि इस वक्त मैंने इसको अप्लाई कर लिया है। और कोई भी प्रोडक्ट हो, आप अगर उसको प्रॉपर पूरे तरीके से फेस और नेक पर भी अप्लाई करोगे तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट मिलता है। अब मैं क्या करने वाली हूँ, मैंने इसको अप्लाई कर लिया है एक तरफ। अब मैं POND'S BB प्लस को अप्लाई करने वाली हूँ राइट हैंड साइड पे। तो थोड़ा सा प्रोडक्ट मैं यहाँ पर ले ले रही हूँ। ओके, तो ये इसी कलर में ही आती है, लाइक स्किन टोन के कलर में ही आती है, फाउंडेशन सा लुक ही है इसका, आप देख सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने एक तरफ लगाया है Lakme nine to five colour transform CC cream और दूसरी तरफ POND'S BB है। तो अब मैं इसे ब्लेंड करने वाली हूँ। ब्लेंड के लिए मैं लैक्मे की जो क्रीम है इसको मसाज कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से फाउंडेशन वाला लुक दे दे। आप देख रहे हैं ये बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो रही है। सबसे अच्छी चीज़ इसकी यही है कि ये स्किन केयर के साथ साथ में byoutybenefit के साथ में स्किन को कंसील भी करती है, लाइक कॉम्प्लेक्शन का केयर भी करती है। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से ये एकदम से चेंज हो जाती है एंड प्रॉपर कवरेज देती है ये क्रीम। बहुत बहुत अच्छी लगती है मुझे इसकी कवरेज, क्योंकि इसको इस तरीके से मसाज करने के बाद आप ब्यूटी ब्लेंडर से भी ब्लेंड कर सकते हो। और अगर आप ज़रा सा प्रोडक्ट क्वांटिटी ले रहे हो तो वो बहुत ही बढ़िया तरीके से इवन तरीके से ब्लेंड हो जाती है, लाइक इस तरीके से। आप देख रहे हैं मैं आंखों के आसपास ज़्यादा नहीं लगा रही हूँ क्योंकि उसके लिए मैं ब्यूटी ब्लेंडर का इस्तेमाल करूँगी और वो आराम से इसको अच्छे से ब्लेंड कर देगा एंड इससे प्रॉपर स्किन में इसका लुक भी मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं अभी फ़िलहाल ये काफ़ी ज़्यादा ब्राइटर लुक दे रही है, लेकिन ऑलमोस्ट पॉन्ड्स की बीबी क्रीम से मिलता जुलता कलर कुछ कुछ इसका ट्रांसफॉर्म हो गया है। तो बहुत बहुत अच्छे से ये ट्रांसफॉर्म होती है। सी अब देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया लुक जो है, काफ़ी अच्छी कवरेज इससे मिल रही है। तो आप इससे ना फाउंडेशन वाला लुक भी क्रिएट कर सकते हैं और कान पर ज़रूर लगाएं ताकि आपको इवन लुक मिले और अच्छा सा मतलब कवरेज भी मिल जाए। और इसके बाद आप डायरेक्टली कॉम्पैक्ट से इसको सेट कर सकते हैं। तो मैंने इसको मसाज करके बिल्कुल फाउंडेशन वाले लुक में चेंज कर दिया। आपके सामने ही आप देख सकते हो इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है और ये कितना बढ़िया तरीके से स्किन के कॉम्प्लेक्शन से मैच कर रही है। सो, एक तरीके से ये जादुई क्रीम आप कह सकते हो, बहुत बढ़िया तरीके से चेंज होती है एंड बहुत ही बढ़िया मॉइस्चराइजिंग फ्लॉलेस लुक देती है एंड बिल्कुल चिपचिपाहट नहीं।
अब लेकिन क्योंकि समर वेदर है और अगर ज़रा सा भी टी जोन एरिया स्किन का आपका ऑयली है तो आपको क्या करना है, कॉम्पैक्ट से हल्का सा सेट कर लेना है इसको। तो मैं ना ब्यूटी ब्लेंडर ले रही हूँ और ब्यूटी ब्लेंडर की सहायता से इसको थोड़ा सा लाइट कर लेती हूँ। ओके, ज़रा सा। तो आप देख सकते हैं कि इसको मैंने अच्छे से पहले तो मसाज करके ट्रांसफॉर्म किया और उसके बाद में इससे मुझे बढ़िया लुक मिल गया। और अब मैं ज़रा सा मिनी ब्लेंडर ले रही हूँ और उसकी सहायता से आंखों के आसपास के एरिया में इसको इवन करके स्प्रेड कर रही हूँ, जिससे कि आंखों के आसपास भी बहुत ज़्यादा उस तरीके का लुक ना रहे कि लाइक आंखों के आसपास रह जाए। और बहुत ही नेचुरल फ्लॉलेस सा लुक मिला है, आप खुद देख सकते हैं। इनफैक्ट मैंने नेक पर भी अप्लाई नहीं किया तब भी कितना बढ़िया लुक मिला है। अब मैं ब्लेंड करने वाली हूँ POND'S BB cream को, और इसको आप चाहें तो हाथ से डैब करके ब्लेंड कर सकते हैं, लेकिन जो बात ब्यूटी ब्लेंडर से आती है वो इससे नहीं आती, लाइक हाथ से। और अगर आप प्रोडक्ट क्वांटिटी कम ले रहे हो तो फिर आप अच्छे से इसको ब्लेंड कर सकते हैं हाथ से। ज़्यादा क्वांटिटी लेने पर तो ब्यूटी ब्लेंडर की ही आवश्यकता पड़ती है। और आप दोनों क्रीम में कॉम्प्लेक्शन में भी क्लियरली अंतर देख सकते हो। मैं क्या करने वाली हूँ, वापस से छोटा ब्यूटी ब्लेंडर ले रही हूँ और आंखों के आसपास जो है POND'S BB cream को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ ताकि मुझे इवन और नेचुरल फ्लॉलेस लुक मिल जाए, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। आंखों के आसपास आप कभी भी जब भी अप्लाई करें तो कोशिश कीजिए आपके पास एक मिनी ब्यूटी ब्लेंडर हो, उससे बहुत ईजी हो जाता है। तो क्योंकि अब हम फेस पर इवन नहीं करेंगे, इस तरफ मैं आपको दिखा रही हूँ Lakme nine to five colour transform CC, इस तरफ POND'S BB, तो आपको थोड़ा अंतर तो दोनों के टेक्सचर में, दोनों के आ, कलर में दिखाई देगा इसका जो शेड है। और सेम मैं कान पर भी अप्लाई कर रही हूँ। हेयर बैंड इसलिए लगाएं ताकि बाल में प्रोडक्ट ना लगे, और अगर आप चाहें तो नेक पर इस तरीके से लगा करके इवन कर सकते हैं। ये बहुत ज़रूरी हिस्सा है, तो इधर भी आप चाहें तो नेक पर भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आ, स्किप ना करें और उसको भी पाउडर से थोड़ा सेट कर लें। तो देखिए कितना बढ़िया ब्लेंडिंग हो गई है। लेकिन आपने एक चीज़ देखी होगी कि आ, कितनी डार्क मैंने आईब्राउज को कर रखा था और वो जो है पूरी तरीके से हाइड हो गई है इधर, बट कोई नहीं, हम उसको क्लियर कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इधर मैंने POND'S BB अप्लाई की है और अच्छा खासा कवरेज एंड ब्राइटन लुक इधर भी मिला है। और ये है लैक्मे color transform CC, जो कि बहुत ज़्यादा natural, even, moisturise, flawless and fresh look दे रही है। तो कहीं ना कहीं मुझे सबसे पहले अगर मैं आपको सजेस्ट करूंगी दोनों में से, तो आप अगर आपको मेकअप वाला बहुत ज़्यादा लुक चाहिए, तो आप इसको ले सकते हो POND'S BB cream को। लेकिन अगर आपको थोड़ा इवन सा एवरीडे टाइप का लुक चाहिए तो ऑफकोर्स आपको Lakme nine to five colour transform CC cream ही ट्राई करनी चाहिए। एंड आप चेक करिएगा, आई थिंक इसका छोटा साइज अवेलेबल होता है या नहीं। और आप इसे डायरेक्ट लैक्मे की वेबसाइट से ले सकते हो, आप ले सकते हो इसे ऑनलाइन और स्टोर से भी। और ये अप्लाई करने के बाद किसी भी अच्छे आईब्रो पेंसिल का स्पूली आप ले लीजिए और उससे आप इनकी क्लीनिंग ज़रूर करें आईब्रोज की, ताकि इसका लुक आपको और अच्छे से क्लियर दिखाई दे। और मैं तो इनको इसलिए डार्क भी करती हूँ ताकि आ, मतलब फाउंडेशन या बीबीसीसी क्रीम अप्लाई करने के बाद इसका लुक प्रॉपरली समझ में आ सके और इनको वापस शेप देना हो तो दिक्कत ना हो। और जिनके पास भाई घनी घनी ब्राउज हैं वो इजीली अच्छे से हल्का सा ही अगर फिलिंग करेंगे तो उनका काम बन जाएगा, ठीक है। और आईब्रो पाउडर भी अवेलेबल है मार्केट में, तो आप वो भी ले सकते हैं, उससे भी फिलिंग कर सकते हैं। लेकिन आप इसको स्मज करना कभी भी ना भूलें और हाईलाइट भी कर सकते हैं, जिससे आपको और अच्छा लुक मिलेगा और बेहतर और ही सुंदर। और बिगिनर्स हो या फिर मतलब टीनेजर हो, कोई भी हो, ये वाली जो सीसी क्रीम है ये सबके लिए परफेक्ट है। वैसे तो बहुत अफोर्डेबल में भी मार्केट में अवेलेबल है। लैक्मे की जो कलर ट्रांसफॉर्म सीसी है वो तो बहुत ही छोटे साइज में भी आती है दोस्तों, तो आप वो भी ले सकते हो, ठीक है ना। तो अभी आप फाइनल लुक पे मत जाइए, आप फेस का बेस देखेंगे तो आपको बिल्कुल नेचुरल फ्लॉलेस लुक दिखाई देगा। और आप कोई भी अच्छा कॉम्पैक्ट ले सकते हैं। अब मैं तो यहाँ पर ले रही हूँ, ब्यूटी ब्लेंडर की सहायता से ही लगाऊंगी। लैक्मे का ये रेडियंस कॉम्पैक्ट ले रही हूँ और जस्ट जरा सा, क्योंकि अंडर आई एरिया को कंसील करना, अंडर आई एरिया को कवर करना बहुत ज़रूरी है। मैं कंसील बोल रही थी, I am sorry. और कंसीलिंग की मुझे उतनी नीड नहीं होती है क्योंकि मेरे डार्क सर्कल्स नहीं है दोस्तों। लेकिन अगर आपको डार्क सर्कल्स की समस्या बढ़ रही है तो आप थोड़ा सा कंसीलर इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर इसी बीबी और सीसी क्रीम का थोड़ा सा प्रोडक्ट और लेकर के उससे आप अच्छे से जो दूसरा कोट है उसके थ्रू आप थोड़ा कंसीलिंग कर सकते हो, क्योंकि ये कंसीलिंग भी ठीक ठाक कर लेता है। और लिप बाम आप एवरीडे इस्तेमाल करें, क्योंकि आजकल लू वाला मौसम है, गर्मियां हैं, डिहाइड्रेशन का मौसम है, तो लिप्स जो है वो ड्राई हो सकते हैं और आंखों के ऊपर भी क्रीज ना पड़े, उसके लिए आप फ़ौरन से इसको सेट कर लें। उसके बाद जो इसका स्पॉन्ज होता है बड़ा, उससे आप अपने फोरहेड को सेट कर सकते हो, लाइक इस तरीके से थोड़ा मैट लुक दे सकते हो। तो आप देखिए, कितने बढ़िया तरीके से मैंने इसको फेस का बेस जो है वो बना लिया है। और आप जितना कम प्रोडक्ट लोगे उतना बढ़िया है रोज़ाना के लिए, लेकिन अगर आप ले रहे हो और थोड़ा ज़्यादा तो फिर आपको अगर पार्टी वगैरह में जाना है तो आप ज़्यादा प्रोडक्ट इस्तेमाल करें, जैसा कि मैंने आपको लेकर के दिखाया। और रोज़ाना के लिए आप इससे भी ज़रा सा प्रोडक्ट लीजिए, सिर्फ एक आ, मटर के दाने के समान पी साइज अमाउंट आप लोगे तो उतना जो है बिल्कुल सफिशिएंट है। एंड उसके बाद में आप चाहें तो ब्लश अप्लाई कर सकते हैं, हाइलाइटर अप्लाई कर सकते हैं पार्टी के लिए जो मेकअप होता है, या सिंपल एक मस्कारा लगा करके लिप कलर या लिप बाम लगा सकते हैं, एंड that's it. तो उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा ये ट्यूटोरियल और कंपैरिजन। और जो ब्यूटी ब्लेंडर का बैक साइड का क्लीन हिस्सा होता है उससे आप हमेशा फोरहेड का ये वाला पोर्शन थोड़ा क्लीन कर दें, जिससे कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक हार्श लाइन ना दिखाई दे, बिल्कुल इवन और ब्लेंडेड लुक दिखाई दे, इस वजह से तो ये ज़्यादा बढ़िया हो जाता है। और मुझे ये चीज़ अच्छी लगती है कि जितना फ्लॉलेस, जितना ब्लेंडेड मेकअप होगा उतना बढ़िया है। और बिल्कुल सेकेंड स्किन लगना चाहिए, पास से अगर कोई देखे तो स्किन पे वो लेयर चढ़ी हुई ना दिखाई दे, बिल्कुल लुक जो है वो इवन, फ्लॉलेस और क्लियर दिखाई दे। और अगर आप मेरी तरह नोज पिन पहनते हैं तो आप क्या करें, मैं तो हमेशा यही चीज़ फॉलो करती हूँ। आप ले लीजिए एक टिश्यू पेपर, और क्योंकि किसी कपड़े से अगर आप नोज पिन क्लीन करोगे तो पता है छूट जाता है वो BB CC cream या बेस आप लगाते हो, लेकिन इस तरीके से क्लीन करोगे तो ये क्लीन हो जाता है और फिर आपका नोज पिन जो है वो साफ साफ दिखने लगता है, तो अच्छा लगता है। तो बस यही मुझे कहना है। उम्मीद करती हूँ ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। Thank you so much. मुझे फॉलो कर लीजिएगा Facebook और Instagram पर, और मेरी इससे पहले वाली जो कंपैरिजन वीडियो है वो भी देख सकते हैं। और यदि पसंद आई हो तो मेरे अनदर चैनल्स पर जाकर के वहाँ अनदर वीडियो देख सकते हैं। और अगर आपको फिर भी थोड़ा बहुत कॉम्पैक्ट एक्स्ट्रा लगे तो आप ज़रा सा टिश्यू पेपर पूरे फेस पे घुमा दीजिए, और भी ज़्यादा लाइट कवरेज और भी ज़्यादा नेचुरल लुक, फ्लॉलेस लुक हो जाएगा फेस बेस का। तो जितना आपका फेस फ्लॉलेस दिखेगा उतना आपका मतलब मेकअप और ज़्यादा अच्छा लगेगा, attractive. And one more thing, pictures उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छी आती हैं। तो ये एक छोटी सी ट्रिक मैंने आपको बता दी। So thank you so much, bye दोस्तों। और एक बात साथ में कि ये जो BB CC cream है इनको किसी भी स्किन टाइप के लोग लगा सकते हैं। लाइक ये ऑल स्किन टाइप है, लेकिन अगर आपके बहुत एक्ने हैं तो आप कोई BB CC cream ना लगाओ, आप सिर्फ स्किन केयर करो, एलोवेरा लगाओ, रोज वाटर स्प्रे करो फेस पर, मिस्ट अप्लाई करो, you know anti acne sheet mask apply करो और कुछ नहीं। और uh, बाकी uh, किसी भी स्किन टाइप के लोग like combination oily and little oily and dry skin, किसी भी टाइप के जो है स्किन हो वो लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं अपनी स्किन पर। और आप पास से देख सकते हैं मेरी स्किन। ओके।